हेलो दोस्तों, आज हम बात करने हैं यहाँ पर KPIT से रिलेटेड। KPIT की अगर हम बात करें पिछले तीन साल में, पिछले तीन साल में जब से ये शेयर ने एक तेजी पकड़ी है 2020 से अगर हम बात करें तो ये सबसे बड़ा फॉल आता हुआ दिखाई दिया है। और ये फॉल लगभग अठारह, सत्रह, अठारह परसेंट का आता हुआ दिखाई दिया था, जिसमें पाँच परसेंट रिकवर हो गया है और लगभग बारह परसेंट की गिरावट स्टिल बची हुई है। तो क्या ये संकेत है कि यहाँ पर बेच के निकल जाए या फिर ये संकेत है कि यहाँ पर और खरीदे? इससे रिलेटेड मैं बातें करूँगा, ओके, और आगे बढ़ेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। हम जानेंगे कि ऐसा क्यों होता हुआ नजर आया, इसके पीछे का रीजन क्या है और क्या हमें यहाँ पर बेच देना चाहिए, क्योंकि काफी लोगों ने यहाँ पर खरीदा होगा, इस लेवल पे खरीदा होगा। कुछ लोग अभी नो लॉस नो प्रॉफिट पे होंगे, कुछ लोग अच्छे प्रॉफिट पे होंगे। तो क्या उन्हें प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए? क्या इन जिन्होंने यहाँ पर खरीदा और दो पाँच सात परसेंट का लॉस हो रहा है तो क्या उन्हें बेच देना चाहिए या फिर एवरेज करना चाहिए, क्या करना चाहिए? उससे रिलेटेड मैं अपना पर्सनल व्यू देता हुआ नजर आऊँगा। जितना भी मैंने सीखा है वो मैं आपको बताता हुआ नजर आऊँगा। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा ताकि इस तरह के वीडियो मिलते रहे। कल म्यूचुअल फंड पे बनाई थी, क्या म्यूचुअल फंड ने यहाँ पर ग्यारह शेयर खरीदे। आज एफ आई पे बनाई है जहाँ पर उन्होंने बारह शेयर खरीदे हैं। तो यहाँ पर देख लीजिएगा कौन से शेयर है। तो इन वीडियो को यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर सीखने का मौका मिलेगा। एज वेल एज आपको पता है कि देखिए ये शेयर अब क्या करना है उसकी वो पूरी स्टडी है, ये मैंने खुद सीखा है और इस कोर्स में डाल रखा है। तो technical basics to advance research fundamental और रिस्क मैनेजमेंट, कहाँ पर खरीदना है, कहाँ बेचना है, क्या क्या यहाँ पर अ, अगर कुछ ऐसा पैटर्न्स बनता हुआ नजर आता है तो क्या करना है, अ, ये सब चीजें कहाँ सीखी सिखाई जा रही है, सब कुछ सिखाया जा रहा है। ए टू जेड जो मार्केट का बेसिक्स टू एडवांस जो हम बात कर रहे हैं वो सिखाया जा रहा है। बेस यहाँ पर सत्रह हजार पाँच सौ की फीस है, ये ओल्ड फीस थी, ये खत्म हो गई है। सत्रह हजार पाँच सौ की फीस है। थ्री मंथ्स की प्रैक्टिकल लर्निंग, ऑनलाइन नोट सब कुछ दिया जाएगा। और एक बार इस कोर्स को जब कर लेंगे और निकलेंगे तो दुनिया की किसी भी मार्केट में, किसी भी सेगमेंट में टेक्निकल के बेसिस पे, फंडामेंटल के बेसिस पे एंट्री कर सकते हैं, एग्जिट कर सकते हो। और जब पैसा बनेगा तो बेहतरीन पैसा बनेगा, आपको पता चल जाएगा कहाँ खरीदना है, कहाँ बेचना है, कितनी रिस्क रखनी है, कितनी रिस्क नहीं रखनी है। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven. Pause कर लीजिए वीडियो को, इस इन नंबरों को नोट कर लीजिए और व्हाट्सएप कॉल मैसेज जो करना चाहते हैं वो यहाँ पर करके आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। एज वेल एज आपको पता है हमारा एक WhatsApp group है जहाँ पर हम अच्छे अच्छे स्टॉक्स डालते हैं और वो स्टॉक्स अच्छे खासे भागते हुए नजर आते हैं। जैसे जैसे मार्केट भागेगा, बुल मार्केट आएगा, हमारे स्टॉक सबसे ज्यादा काम करते हुए नजर आते हैं। पाँच पाँच सात सात दस दस पंद्रह पंद्रह परसेंट भागते हुए नजर आते हैं। तो एक हजार रुपये पर मंथ देके आप यहाँ पर उसका हिस्सा बन सकते हैं, पर मंथ में एक हजार रुपये देने। और जिनका पोर्टफोलियो बड़ा है, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख, पचास लाख, एक करोड़, वो हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं डायरेक्टली। यहाँ पर हम इन नंबरों पे कांटेक्ट करेंगे तो साथ में मिलकर काम कर सकते हैं और आपके पोर्टफोलियो में चार चाँद लगाते हुए नजर आ सकते हैं। तो KPIT की बात कर रहे थे, KPIT के गिरने का पहले ही रीजन जान लेते हैं। KPIT के गिरने का पीछे रीजन है JP Morgan की रिपोर्ट। और क्या रिपोर्ट आई है कि उन्होंने यहाँ पर बताया है कि शेयर यहाँ पर अंडरवेट यहाँ पर उन्होंने कर दिया है। अंडरवेट और ओवरवेट का मतलब क्या है कि यहाँ पर उन्होंने एक टारगेट दिया गया है कि ये शेयर इतना गिर सकता है, अंडरवेट। ओवरवेट मतलब एक टारगेट दे दिया है कि यहाँ पर ये शेयर इतना तक जा सकता है, तो वो ही तो यहाँ पर 35% की डाउन साइड दिखा दी है। 520 का इन्होंने टारगेट दिया है, 809 की क्लोजिंग प्राइस है जो कि यहाँ पर 35%। तो इस रिपोर्ट की वजह से ओके, यहाँ पर पढ़ लीजिएगा कि यहाँ पर क्या क्या है, किस किस वजह से maintain its growth above 20% in the year to come. However it sees this as a challenging as the auto industry is a cyclic one and that that it could that it will be too optimistic to give KPIT to benefit of doubt. तो मतलब क्या है, uh, अभी ऑटो इंडस्ट्री चल रही थी, तो ऑटो इंडस्ट्री क्या है, एक साइकिलिक है। आपने देखा होगा 2018 के बाद अभी 2020, 21, 22 में यहाँ पर तेजी होती हुई नजर आई। ओके, तो यहाँ पर साइक्लिक है, मतलब कभी आती है तो एक भागती है, कभी आती है तो गिरती हुई नजर आती है। तो यहाँ पर KPIT क्या करता है, यहाँ पर ऑटोमेशन का काम करता हुआ नजर आता है। वहां पर किस तरीके का डिजाइन होगा, क्या होगा, वो सब चीज से रिलेटेड यहाँ पर बातें करता हुआ नजर आता है। ऐसी टाटा एलेक्सी भी है, तो यहाँ पर उसके लिए उन्होंने थोड़ा सा यहाँ पर दिया है कि हमेशा ऐसा नहीं चलता रहेगा, अगर ऑटो इंडस्ट्री नीचे आई तो ये भी KPIT भी यहाँ पर नीचे आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो उसी से रिलेटेड यहाँ पर क्या हो रही है, बातें हो रही है, और इस वजह से यहाँ पर रिपोर्ट आई और शेयर क्या होगा, धराशायी हो गया। इसलिए क्या कहते हैं, रिस्क को मैनेज करना बहुत जरूरी है। जब आप ऊपर के लेवल पे शेयर ले रहे होते हैं तो मैं वैसे तो बताता नहीं हूँ, बट आपको बताता हूँ कि यहाँ पर स्टॉक लॉस, स्टॉप लॉस जरूर लगाना है। क्यों? क्योंकि अगर चीजें ऐसे ड्रास्टिकली गिर रही है तो आपको 20% का लॉस ना खा के थोड़ा सा लॉस यहाँ पर 2-4% का लॉस खा के यहाँ पर निकल जाए। तो इसे ही यहाँ पर risk reward ratio as well as risk management कहा जाता है। और ये हम अपने कोर्स में यहाँ पर सिखाते हुए नजर आते हैं किस तरीके से आप चीजों को यहाँ पर लेना, लेने का तरीका क्या है, बेचने का तरीका क्या है, वो बताया जाता है। तो KPIT की बात करें, रिपोर्ट आई, रिपोर्ट में गिरता हुआ नजर आया। शेयर काफी बेहतरीन है जो हम बात कर रहे हैं, ऑटोमेशन और ऑटोमोबाइल्स के सेक्टर में कंपनी काम करती हुई नजर आती है, किस तरीके से क्या डिजाइन रहेगा, क्या बनता हुआ नजर आता है, और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में एक अच्छा खासा योगदान देता हुआ नजर आता है। और कंपनी काफी बेहतरीन है, बार बार इंप्रेस किया है इसने अपने नंबर से। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा electrical and the conversation, conversion, conventional power train, तो यहाँ पर ये सब कुछ दे रखा है कि किस तरीके से ये काम करते हुए नजर आता है। तो बेहतरीन कंपनी है, इसमें किसी तरीके का कोई डाउट नहीं है। कंपनी अच्छा खासा है, मैनेजमेंट काफी अच्छा खासा है, और शेयर ने एक मल्टी बैगर रिटर्न्स यहाँ पर लोगों को बना के दी है। ओके, और हमने भी ये शेयर बार बार आपको यहाँ पर चेताया भी है। यहाँ पर प्रमोटर्स एज it is बने हुए हैं। एफ I की होल्डिंग यहाँ पर बढ़ी है 15 से 16, 16 से 20, इस क्वार्टर में भी हिस्सेदारी बढ़ी है। डी I की होल्डिंग यहाँ पर थोड़ी बहुत कम होती हुई नजर आ रही है।
पब्लिक की बात करें, पब्लिक के पास कम होती हुई नजर आ रही है हिस्सेदारी, और यहाँ पर कुछ लोग आईसीआईसीआई के पास था, था उन्होंने बेच दिया। ओके, डी यहाँ पर टाटा के पास पहले हुआ करता था, अब नहीं है। तो यहाँ पर कम हिस्सेदारी है अब लोग यहाँ पर, क्योंकि शेयर ऑलरेडी बहुत भागा है। यहाँ पर आप देखोगे तो ये शेयर अगर आप देखोगे 2020 के बाद 43 से 900 पहुंच गए, तो 20x के आसपास यहाँ पर रिटर्न बनते हुए नजर आए। तो इतने जब रिटर्न बन जाते हैं तो प्रॉफिट बुकिंग होना लाजमी है और शेयर और महंगा होता जाता है। यहाँ पर देखिए लगभग प्रमोटर्स के ही यहाँ पर एक तरीके से कह सकते हैं कि प्रमोटर्स ही है। तो मार्च में देखो इन्होंने अच्छी खासी यहाँ पर सेलिंग करते हुए नजर आए, तो यहाँ पर फरवरी में सेलिंग करते हुए नजर आए। तो ये क्या है, ये एक सिग्नल आपको बता रहा है कि यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर से आपको निकल जाना चाहिए। बट प्रमोटर्स से पहले खरीद भी रहे थे, जब यहाँ पर खरीदा शेयर भागे, जब यहाँ पर बेच रहे हैं तो कुछ ना कुछ नेगेटिव हो सकता है, तो आपको उसके अकॉर्डिंग बिहेव करना आना चाहिए। सबसे पहली बात, कंपनी की बात करें, मिड कैप कंपनी है, अच्छा खासा पीई चल रहा है, इंडस्ट्री का पीई थर्टी का है और ये शेयर अभी महंगा है, तो यहाँ पर थोड़ा सा कॉशियस रही है। तेरह परसेंट का डेट है, आर ओ सी आर ओ ई काफी बेहतरीन है कंपनी की। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न है आप देख सकते हैं, अच्छा खासा नजर आता है। As well as yearly basis पे कंपनी का परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन रहा है, कंपनी का नेट प्रॉफिट लगातार बेस्ट टू बेस्ट आता रहा है, इसी वजह से शेयर यहाँ पर रुका नहीं है, हमेशा भागता हुआ नजर आया। एज वेल एज यहाँ देखोगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पर कम होता हुआ नजर आया, नाइनटीन नाइनटीन था, अब एटीन होता हुआ नजर आ रहा है, तो यहाँ पर शायद मार्जिन कम आता हुआ दिखाई दे सकता है। ओके, और अगर ये मार्जिन कम आया तो शेयर में एक गिरावट आप विटनेस कर सकते हो। अच्छी खासी कंपनी है, कंपनी का अच्छा खासा यहाँ पर सब कुछ नजर आता है। एफ आई रिजर्व्स भी है, बोरिंग कम है, कंपनी ने कुछ पैसे यहाँ पर वर्किंग प्रोग्रेस में, इन्वेस्टमेंट, कैश, सब कुछ यहाँ पर अच्छा नजर आता है। तो शेयर में आप आ, को क्या करना है वो टेक्निकल जब हम आएंगे तो बताऊंगा। कंपनी लॉन्ग टर्म के व्यू से अच्छी है, बट क्या अभी लेना चाहिए? तो जैसे कि आप देख लो तीन साल में अब हुआ है कि ये शेयर में इतनी बड़ी गिरावट आती हुई दिखाई दी है। तो जब आ, यहाँ पर इस तरीके की गिरावट कभी होती हुई दिखाई देती है ना, तो वो एक नेगेटिव इम्पैक्ट डाल के जाता है। ओके, इसका मतलब है कि यहाँ पर बेचने वाले अब ज्यादा आते हुए नजर आए। अब जब यहाँ पर बेचने वाले हैं, सप्लाई आती जा रही है, तो ये शेयर यहाँ पर गिर सकता है। अब क्या करना चाहिए? तो सबसे पहले जिनका प्रॉफिट हो रहा है, ओके, वो अगर प्ले करना चाहते हैं ज्यादा तो एक स्टॉप लॉस लगा लीजिए, ये वाला, ये स्टॉप लॉस सबके लिए है, सत्रह हजार सात सत्तर का, सॉरी सात सौ सत्तर का ये स्टॉप लॉस है, सबके को फॉलो करना है। ओके, यहाँ पर इसे लगा के रखना है। दूसरा, जिन्होंने ऊपर लिया है, ओके, वो भी स्टॉप लॉस लगा के रखे, या फिर ये शेयर शायद थोड़ा सा बाउंस बैक दे सकता है, थोड़ा बहुत ही देगा, ज्यादा नहीं देगा। आप सोचोगे मैं नो लॉस नो प्रॉफिट पे निकलूंगा, बहुत रेयर चांस है।
ओके, यहाँ पर हो सकता है कि और ऊपर जाके फिर आपको फंसा के नीचे आए, तो आपको क्या करना है, आपको बेच के निकलना है। आपको ज़्यादा यहाँ पर बने रहने की जरूरत नहीं है। शेयर यहाँ से जैसे ही गिरेगा तो एक एक करके पहले 600 के भी टारगेट आएंगे, और जैसे कंपनी ने बोला है ना कि 550 के टारगेट, तो वो भी आते हुए दिखाई देंगे, बट वो 550 भी मेरे को लग रहा है 445 और 400 450 के आसपास के टारगेट आ सकते हैं। तो यहाँ से 50% 60% की जैसे दूसरे शेयरों में गिरावट हुई है, सेम गिरावट होती हुई नजर आ सकती है। तो आपको यहाँ पर फंसने की जरूरत नहीं है, निकलने की मेरी सलाह है कि यहाँ से आप निकल जाइए, लॉन्ग करने की जरूरत नहीं है। एक बार इसके रिजल्ट देख लीजिए, उसके बाद यहाँ पर आप देखिएगा कि यहाँ पर आपको क्या करना है। बाकी यहाँ पर एक स्टॉप लॉस और निकलने की सलाह है, सबको निकलने की सलाह है, जिन्हें प्रॉफिट हो रहा है वो भी, जिनके प्रॉफिट नहीं है वो भी, और जो यहाँ पर ऊपर बैठे हैं वो भी। ओके, और नहीं निकलोगे तो आपको खुद पता चलेगी कि शायद एक आध क्वार्टर बाद अगर रिजल्ट अच्छे नहीं आए तो यहाँ पर आप अच्छे खासे गिरते हुए नजर आओ। तो वीडियो अच्छे लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि इस तरह के वीडियो मिलते रहे। So thank you so much, God bless.